नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों, कई बार हम सोचते हैं हम ब्लॉगिंग करें, अगर ब्लॉगिंग में कई बार हमें ये लगता है कि जब हम एजुकेशनल पर्पज़ के लिए करते हैं तो वहाँ पे क्वेश्चन आंसर डालने की इच्छा होती है और उस पर अच्छी खासी ट्रैफिक भी आती है। तो अगर ऐसा कुछ करना हो तो इस सिस्टम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं जो हम आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। जैसे मान लीजिए कोई प्रश्न है, प्रश्न के कुछ विकल्प दिए गए हैं और उसका कुछ आंसर है, तो आंसर को आप यहाँ पे हाइड कर सकते हैं, फिर ओपन कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं, ओपन कर सकते हैं, इस तरीके से। और यही नहीं, आप आंसर को डिटेल में एक्सप्लेन भी करना चाहें तो यहाँ पे एक्सप्लेन भी कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं, कुछ इस तरीके का बटन भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये आप स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। प्रॉब्लम क्या आती है, जब भी हम कोई इस तरीके का क्विज या एग्ज़ाम टाइप का बनाते हैं तो ये रैंक नहीं होता गूगल सर्च में उतने अच्छे तरीके से। बट क्या होता है कि अगर आपको रियल में एग्ज़ाम टाइप का कोई क्विज करवाना है तो ये ज़्यादा हेल्पफुल होता है, क्योंकि यहाँ पे टाइमिंग भी होती है, क्वेश्चन भी होता है। ये एक सिंपल क्विज प्लगइन के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। बट यहाँ पे जो है इसके बारे में क्या होता है, ये इस टाइप का जब आप करते हो तो इस पेज का रैंक बेहतर होता है, आप एसईओ कर सकते हो, प्लस ये सर्च रिजल्ट में काफ़ी ज़्यादा आते हैं, प्लस इनका चांस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है कि आप अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इसको हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है कि इसको आप H T M L C S S के माध्यम से भी प्राप्त कर सकते हैं, बट इसमें हम सिंपल तरीके से, बहुत आसानी तरीके से समझेंगे, क्योंकि हमें ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। आपको ऐड न्यू प्लगइन पे जाना है और हम डिस्क्रिप्शन में इस प्लगइन का नाम दे देंगे, या आप वैसे देख रहे हैं तो इसको कॉपी कर लेना और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना। अब देखिए इस प्लगइन में ये सारी स्टाइल शीट नहीं मिलेगी, इसके लिए हम आपको अलग से एक स्टाइल शीट प्रोवाइड करवाएंगे जिसको आपको कॉपी पेस्ट ही करना है और इसको आपको इंस्टॉल करना है। अब देखिए एक पैरामीटर क्रिएट करेगा जब तक ये एक्टिवेट हो जाए, बताएं तो जो हमें क्या इस इस प्लगइन से हमें क्या होगा कि हम कोई टेक्स्ट को हाइड करेंगे और फिर उसको ओपन करेंगे, तो एक्सपेंड करेंगे और उसको हाइड करेंगे, तो इसके थ्रू हम प्राप्त कर सकते हैं। हमें चाहिए था एक शॉर्ट कोड और हम चाहते तो एक फंक्शन राइट कर सकते थे, बट हमें क्या ज़रूरत है इन सब लफड़ों में पड़ने की। हमें सिंपल तरीके से एक प्लगइन है तो उससे हम अपना काम बना सकते हैं। तो जस्ट अब ये हमारा एक्टिवेट हो गया है। अब उसके बाद में अगर इसकी सेटिंग्स को देखें तो अंडर द सेटिंग्स में आप जा करके यहाँ पे आप प्राप्त कर सकते हैं कोलैप्स ओमेटिक के नाम से है। तो इसको जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एज it is रहने देना है, कोई भी सेटिंग नहीं करनी है। जहाँ पे जैसे ही लाइट है, स्पैन है, डिप है, इन सारी चीज़ों को यहाँ पे स्लाइड एंड फेड है कर सकते हैं। यहाँ पे हमें कुछ भी नहीं करना है। तो इसके बाद में हम यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे, मतलब सेव कर देंगे। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब क्या करना है कि हम जो भी कंटेंट लिखने वाले हैं उस कंटेंट पे आप फोकस करिएगा कि कैसे हम लिखने वाले हैं।
यहाँ पे देखिए सबसे अच्छा इसके लिए होता है क्लासिक एडिटर। अगर आप क्लासिक एडिटर का इस्तेमाल करते हैं तो आपको कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बट अगर आप गुटेनबर्ग का एडिटर का भी इस्तेमाल करते हैं तो उसमें आप क्लासिक एडिटर का इस्तेमाल करें। जैसे मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, क्या कहते हैं हम गुटेनबर्ग मतलब ब्लॉक्स का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पे हम क्लासिक, अब क्लासिक के बारे में हम इसलिए चर्चा कर रहे हैं क्योंकि ये जो शॉर्ट कोड है ना, नहीं तो अगर हम अलग से शॉर्ट कोड पेस्ट करेंगे तो उतना अच्छे तरीके से लुक आता नहीं है जितना अच्छे तरीके से एकदम सिस्टम वाइज जिस तरीके से क्लासिक एडिटर में बन जाता है वैसा इसमें नहीं होता है। तो इसके लिए हम चाहेंगे कि आप क्लासिक एडिटर का इस्तेमाल करें। तो जैसे हम इसी प्रश्न को ले लेते हैं और कुछ हम इसी को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देते हैं और पेस्ट जस्ट हम यहाँ पे ले लेते हैं और उसके बाद में क्लासिक एडिटर लेते हैं। क्लासिक एडिटर में आप इस तरीके से सर्च कर सकते हैं, क्लासिक एडिटर या क्लासिक पैराग्राफ कुछ भी ले सकते हैं। और जस्ट आपको क्या करना है कि हम मान लेते हैं कि ये हमारे पास प्रश्न है और इस प्रश्न को हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। तो इस कुछ इसी तरीके से हम करते हैं। और जो हमारे ये प्रश्न है इनको लिस्ट वाइज मत करिएगा, चाहे तो कर सकते हैं, बट क्या है कि आप सिंपल तरीके से टेक्स्ट लिखें, सॉरी, तो यहाँ पे आपको कॉपी करना है और उसके बाद में पेस्ट करना है। अब क्या होगा कि जो ये आपने पेस्ट किया है इसके नीचे आपको आंसर लिखना रहता है। अब आंसर को आपको क्या करना है कि इसी को आंसर लिखना है। जैसे कंट्रोल सी कर दें और उसके बाद में हम यहाँ पे आ रहे हैं और उसके बाद नीचे हमें आंसर दिखाना है। आंसर दिखाना है तो जो ये टाइटल है ना, यहाँ पे इस तरीके से हम कर सकते हैं, व्यू आंसर कर सकते हैं। और उसके बाद में अब मान लीजिए हमारा आंसर जो है इसमें सी सही है, तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सी कर सकते हैं। तो ये हमारा रह गया, हो गया और हम इसको पब्लिश कर देते हैं। और जब पब्लिश करेंगे तो देखिए कि अभी तक पूरा तो नहीं मिलेगा जैसा हम रिजल्ट चाहते हैं, बट काफ़ी हद तक आप चीज़ों को समझ जाएंगे। जस्ट हम यहाँ पे क्या करते हैं, इस पोस्ट को व्यूज़ में लाते हैं और यहाँ पे जब व्यूज़ में लेके आएंगे तो कुछ इस तरीके का रिजल्ट आपको दिख रहा है। देखिए ये व्यू आंसर, व्यू आंसर, तो इस तरीके का रिजल्ट आ रहा है। बट स्टाइल शीट में कुछ इस तरीके का अगर आप करना चाहते हो तो वो भी हम आपको बताने वाले हैं कैसे आप कर सकते हैं। तो अब मान लीजिए कि इसी को आपको और कॉपी पेस्ट करना है इसी तरीके का, तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। जस्ट ये हम केवल डेमो के लिए कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप question number two, question number three के हिसाब से कर सकते हैं। और यहाँ पे प्रश्न को अगर एक्सप्लेन भी करना हो, जस्ट अगर आपको कोई चीज़ को एक्सप्लेन भी करना हो तो एक्सप्लेन भी कर सकते हो। मान लीजिए प्रश्न नंबर थ्री में हमें कुछ चीज़ें एक्सप्लेन करनी है तो आप एक्सपेंड कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे बीच में जो है अपने आंसर को आप लिख सकते हो। जस्ट अब आपको जस्ट आप पेस्ट कर दीजिए, यानी अपडेट कर दीजिए। और उसके बाद में यहाँ पे फिर से हम रिफ़्रेश करते हैं और रिफ़्रेश करते हैं। अगर आप क्लासिक एडिटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तब तो आपको ये वाला एडिटर इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है क्लासिक ब्लॉक्स की, तो का कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे आपको दिक्कत होती है थोड़ी सी, तो इसको आप समझ जाइएगा। यहाँ पे फिर चलते हैं, देखिए यहाँ पे एक्सप्लेन भी हो चुका है, आंसर सी है और इस तरीके से ये डाउन हो रहा है। बट क्या होता है कि ये थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा हमें चाहिए कि ये लुक निखर के आए, तो उसके लिए क्या करना है, आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो, यहाँ पे कोई भी सीएसएस डाल सकते हो। बट यहाँ पे हम क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा हम इंस्पेक्ट कर लेते हैं। इंस्पेक्ट में हम चलते हैं कि इसके थोड़े क्लास आईडी को हम चेक करते हैं कि क्लास आईडी क्या है इसका। तो अगर आप देखोगे तो कुछ ये क्लास हमारा है यहाँ पे कोलैप्समेटिक का करके, और जो ये हमारे क्लास आईडी है इसको हमें कॉपी करना रहता है। तो जस्ट हम क्या करेंगे कि इस पूरे क्लास आईडी को कॉपी कर लेंगे। यहाँ पे राइट साइड में आप देखेंगे तो इस तरीके का आपको दिखेगा, इसको आपको पूरे को कॉपी कर लेना है। जस्ट यहाँ पे कॉपी कर लीजिए और यहाँ पे थीम कस्टमाइज में जाइए, कोई भी थीम इस्तेमाल जो आप कर रहे हैं वहाँ पे आइए और इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में आपको क्या करना है कि इस तरीके से ब्रैकेट लगा देना है और उसके बाद में जैसे ये ब्रैकेट लगाएंगे और उसके बाद में आपको अपना सीएसएस इंसर्ट करना है। सीएसएस के लिए मैं फाइल दे दूंगा, उसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई चिंता वाली बात नहीं है। जस्ट यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा। हाँ, इस सीएसएस को आप जो है क्या कहते हैं अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे आपको इतना सीएसएस दे रहा हूँ जो कि आपके इस कंटेंट को बेटर बना देगा। यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपका बना दे रहा है। उसके बाद में ये आपका रिजल्ट परफेक्टली हो गया। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, तो ये आपका अच्छे तरीके से मैनेज हो जाएगा। जस्ट अब क्या करिएगा कि जैसे ही हम इस पेज को रिफ़्रेश करेंगे तो रिज़ल्ट क्या आएगा आप देख सकते हैं, ये एकदम अच्छे तरीके से आ रहा है। तो इस तरीके से इसको कर सकते हैं, बेटर रिजल्ट आपको मिल सकता है। तो अगर MCQ टाइप का कुछ जैसे लर्निंग के लिए कई स्टूडेंट इस्तेमाल करते हैं कि उनको ये पता चले कि कौन सा सही है कौन सा गलत नहीं है, वो पढ़ें प्रश्न को, साथ में उसके बाद वो खुद को एनालाइज करे और उसके बाद वो आंसर कर सके। तो कुछ इस तरीके का आप डेटा बना सकते हो, मतलब कुछ इस तरीके का पेज बना सकते हो अपने ब्लॉग के लिए और वो परफेक्ट रिजल्ट देगा। इसके बारे में काफ़ी हमने सोचा विचारा और उसके बाद में हम इस रिजल्ट पे पहुँचे, तो ये आप कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.